ये क्लिपिंग है एक फरवरी की और एक फरवरी को यहाँ पर पड़े थे बहुत ही ज़्यादा ओले। लाइफ में मैंने पहली बार इतने ओले देखे और ऐसा लग रहा था कि चंडीगढ़ में बर्फ़ पड़ गई हो। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये चंडीगढ़ है, ऐसा लग रहा था कि ये मनाली है। बाय the way मैं आपको ये क्यों दिखा रही हूँ, ये इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि इतने ज़्यादा ओलावृष्टि के बाद में मेरे पौधों की जो हालत हुई है मैं आपको दिखा भी नहीं सकती। यानी कि कोई भी पौधे पर पत्ता एक भी नहीं बचा था। जो मेरी इतनी खूबसूरत सा गार्डन मैंने कई सालों से तैयार किया था वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। और यहाँ पर है इस टाइम तुलसी का हाल मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये मेरी तुलसी बिल्कुल सूख चुकी थी और उसके बाद में मैंने क्या किया, इसको ना काफ़ी टाइम से मैं सही करने की कोशिश कर रही थी, रिकवर करने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि पत्ते तो सारे झड़ गए थे। मैंने सोचा कि थोड़ा सा गुड़ाई वगैरह करने से या खाद वगैरह देने से शायद ये अच्छी हो जाएगी, धूप वगैरह निकलेगी तो, लेकिन तुलसी बिल्कुल भी अच्छी नहीं हुई। तो मैंने आज फाइनली इसकी कटिंग कर दी और इसको फिर से गुड़ाई करके एक, एक और बार चांस ले रही हूँ कि शायद अब की बार भी तुलसी ठीक हो जाए। तो मैंने क्या किया कि इसकी जितनी भी डंडियाँ थी इनको तोड़ करके देखा, जो सूखी हुई डंडियाँ थी वो सारी निकाल दी और जिस डंडी में भी थोड़ा बहुत भी ग्रीन था या थोड़ा सा पानी होता है ना, मॉइस्चर इसके अंदर होता है, उसको मैंने एज it is छोड़ दिया और सूखी हुई सारी डंडियाँ, सारी टहनियाँ मैंने तोड़ करके अलग कर दी। उसके बाद में मिट्टी की मैंने अच्छे से गुड़ाई की, उसमें ढेर सारी चाय पत्ती डाली, मतलब दो दो मुट्ठी से थोड़ी थोड़ी सी ज़्यादा मैंने चाय पत्ती डाली एक एक गमले में, जो मेरे छः और आठ इंच के गमले हैं उसमें। और उसके बाद में मैंने इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी और डाली है, चाहे तो गोबर खाद भी डाल सकते हैं अच्छे से कंपोस्ट की हुई, लेकिन मेरे पास वो नहीं थी तो मुझे फर्स्ट एड की तरह इसमें चाय पत्ती देनी हुई। और ये बहुत अच्छा नाइट्रोजन का काम करती है चाय पत्ती। तो अगर आपकी तुलसी भी सर्दियों में ऐसी हो गई है तो आप इसमें इस तरीके से देखभाल कर सकते हैं कि तुलसी के पौधे में पहले तो डंडी तोड़ करके देखें कि अगर वो बिल्कुल ठीक है, अगर वो हरी है तो वो फिर से ग्रो कर सकती है। मेरी कुछ पौधों की डंडियाँ हरी थीं, इसके कारण मैंने इसके अंदर गुड़ाई करके थोड़ा सा हल्दी का पाउडर दिया जिससे कि फंगस ना लगे, और मैंने इसके अंदर चाय पत्ती दी इसको नाइट्रोजन के लिए, जिससे कि इसमें थोड़ी गर्माइश मिलेगी और इसकी ग्रोथ अच्छी होगी। हल्दी से इसमें फंगस नहीं लगेगी और खाद देने से इसमें ग्रोथ हो जाएगी। सनलाइट इसको प्रॉपर चाहिए अब कम से कम पाँच घंटे की, और मैंने इसमें पानी दे दिया। इतनी ही मैंने आज तुलसी की केयर की। लगभग पंद्रह दिन में इसमें ग्रोथ पता चल जाएगी। अगर इसमें फिर भी ग्रोथ नहीं पता चली तो फिर मैं तुलसी दूसरे पौधे लगाऊंगी। बहरहाल जितनी मैंने किया है उससे मेरी उम्मीद है कि मेरे पौधे बिल्कुल अच्छे हो जाएंगे। जैसी भी ग्रोथ रहेगी मैं आपके साथ में किसी वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। आज बहुत सारे काम भी हैं और साथ में DIY भी करना है, तो सुबह सुबह थोड़ा जल्दी से मैंने ब्रेकफास्ट बनाया। ब्रेकफास्ट में बनाई थी साबूदाने की खिचड़ी। इस तरीके से मैं बनाती हूँ। इसमें थोड़े से मूंगफली, थोड़े से आलू डाल करके, हरा धनिया, कड़ी पत्ता और मिर्च, हरी मिर्च वगैरह डाल करके बनाओ ना। और नॉन स्टिक पैन में बनाती हूँ, बिल्कुल भी नहीं चिपकती है, बहुत अच्छी बनती है खिली खिली। और DIY करने हैं तो सुबह सुबह ही मैंने कुकिंग का काम भी कर लिया क्योंकि मुझे बाहर भी जाना है। तो आज मैं बना रही हूँ मिक्स वाली दाल और उसके लिए मैंने डाली है बीन्स, शिमला मिर्च, गाजर, अनियन, टमाटो और इसके साथ ही मैंने डाला है थोड़ा सा अदरक और लहसुन। इसको सबको बारीक बारीक चॉप करके अरहर की दाल को वॉश करके उसमें मैंने डाल दिया है। हल्दी पाउडर और नमक डाला है और उसमें एक सीटी लगा दी है। इस तरीके से ये दाल बहुत टेस्टी बनती है और इसमें मैं हींग, ज़ीरा और सूखी लाल मिर्च का तड़का दे दूँगी। इसके साथ ही साथ मैंने जैसा कि बताया मुझे कहीं जाना है, तो उससे पहले मैंने सुबह सुबह में बनाया है ये एक चॉकलेट बनाना ब्रेड या केक बोल सकते हैं क्योंकि ड्राई केक बनाया है, थोड़े से मफ़िन बनाए हैं। और अब मैं रेडी हो गई हूँ, सुबह के दस बजने वाले हैं, मुझे जाना है। पहले मैं जा कर के आती हूँ, फिर आने के बाद में करूँगी मैं DIY।
नमस्कार दोस्तों, एक घर को डेकोरेट हम तभी कर सकते हैं जब हम अपने घर को उससे पहले ऑर्गेनाइज करें। अगर चीज़ें अपनी जगह पर सही से रखी होंगी या फिर चीज़ों को हम अच्छे से अरेंज करना जानते हैं तो हमारा घर खुद ब खुद डेकोरेट रहेगा। साथ ही कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं घर की जो पुरानी हो जाती हैं और जो वेस्ट हो जाती हैं, उनको हम ना तो डिस्कार्ड करते हैं ना ही उनको रीयूज करते हैं। ऐसे में घर में क्लटर काफ़ी बढ़ता रहता है। क्लटर के ऊपर एक वीडियो मैंने इससे पहले बनाया है, अगर आपने नहीं चेक किया तो चेक कर लीजिएगा। फिलहाल आज मैं शेयर कर रही हूँ पुरानी चीजों को रीयूज करके नई चीजें बनाना और उसी से हम घर को अपने डेकोरेट भी करेंगे, ऑर्गेनाइज भी करेंगे। तो वीडियो अगर कहीं पर भी पसंद आए तो उसको लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
मैं बना रही हूँ लिविंग एरिया के लिए एक हैंगिंग डेकोर। घर में चाहे जितने मर्जी डेकोरेटिव आइटम हों, लेकिन हमारा मन उनसे कभी ना कभी भर ही जाता है। तो इस तरीके के छोटे छोटे क्राफ्ट करके अगर घर को सजाएं तो हर बार कुछ नयापन नज़र आता है। इसके लिए मैंने लिए हैं एमडीएफ के पाँच बोर्ड। आप चाहें तो कार्डबोर्ड का यूज़ भी कर सकते हैं। मेरे पास ये थे तो मैं इन्हीं से क्राफ्ट कर रही हूँ और इसके ऊपर मैं कर रही हूँ अलग अलग पैटर्न में मोज़ेक आर्ट। और ये मेरे पास मोज़ेक टाइल थी, ये मैंने पिछला एक DIY किया था, उसमें से कुछ बची हुई थी, तो इन्हीं से मैं पैटर्न दे रही हूँ। क्राफ्ट ग्लू की हेल्प से इनसे मैं एक पैटर्न बना रही हूँ और तीन के ऊपर मैं एक जैसा पैटर्न बनाऊंगी, दो के ऊपर अलग पैटर्न बनाऊंगी।
क्योंकि इनको मुझे हैंगिंग में लगाना है तो कुछ एक सिमेट्री मैं इसमें मेंटेन करने की कोशिश कर रही हूँ। तो मैंने चारों तरफ इसके लगा दिए हैं डबल कलर के मोज़ेक टाइल और मैं लगे लगातार दोनों तीनों के ऊपर एक जैसा करती जा रही हूँ। एक साथ एक जैसा पैटर्न फॉलो करने से थोड़ा सा काम जल्दी हो जाता है और हमें याद रहता है हमने कैसा पैटर्न दिया है। तो इसमें देखिए मैं तीनों में इस तरीके का कर रही हूँ और बीच में मैंने फ्लावर बनाया है और चारों तरफ मोज़ेक टाइल लगाई है और किनारे किनारे मैंने लगाए हैं ट्रायंगुलर वाले जो क्राफ्ट मिरर होते हैं वो। इस तरीके से मैंने ये तीन तैयार कर लिए हैं जो कि कुछ इस पैटर्न में लग रहे हैं और दो जो हैं वो भी इससे सिमिलर ही हैं, लेकिन इसमें जो मैंने क्राफ्ट मिरर यूज़ किए हैं वो डिफरेंट डिफरेंट शेप के किए हैं, लेकिन कुछ इस तरीके से मिक्स एंड मैच करते हुए किए हैं कि ये पूरे ही सारे एक जैसे लगे। क्राफ्ट ग्लू की हेल्प से मैंने सारे मिरर चिपकाए हैं और जब वो ड्राई हो गया तो उसके बाद में मैंने ये वाइट सीमेंट को लिया, इसके अंदर कलर डाला थोड़ा सा और उसके बाद में मैंने इसके ऊपर इस तरीके से फिलिंग कर दी है। आप सब पूछते हैं कि मैं इसको साफ़ कैसे करती हूँ, तो उसको जैसे ही हम लगाते हैं हैंड टू हैंड जितना साफ़ हो सकता है उतना साफ़ कर देते हैं। बाकी सूखने के बाद में सूखे कपड़े और गीले कपड़े से साफ़ कर देते हैं तो अच्छे से हो जाता है, कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। यहाँ पर सभी के अंदर मैंने फिलिंग कर दी है और ड्राई होने के बाद में मैंने पहले गीले कपड़े से साफ़ किया, फिर सूखे कपड़े से साफ़ किया और ये बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अभी मैंने ली है बॉल चेन और बॉल चेन के ऊपर इस तरीके से मैं हॉट ग्लू की हेल्प से इसको हैंग कर दूंगी और यहाँ पर मैंने इसको सबको इस तरीके से चिपकाया है। हॉट ग्लू की हेल्प से बहुत ही आसानी से चिपक जाता है, काम भी जल्दी होता है, फिनिशिंग भी अच्छी लगती है। और यहाँ पर सेंटर में मैंने रखे हैं जो सिंगल अलग-अलग टाइप के डिज़ाइन बनाए थे वो, और तीन रखे हैं ऊपर नीचे और सेंटर में। तो इस तरीके से देखिए ये मेरा एक बहुत ही ग्लिटरी, बहुत ही आसान, बहुत ही सुंदर सा DIY बन गया। नीचे एक टैसल लगा दिया है। तो इस तरीके से घर के किसी भी कॉर्नर को आप बहुत ही आसानी से सजा सकते हैं, बहुत ही कम खर्चे में या घर की ही बची हुई चीज़ों से कोई भी कॉर्नर आसानी से सजाया जा सकता है। कैसा लगा मुझे बताइएगा ज़रूर। चलिए अब करते हैं एक और DIY और उसके लिए मैंने ली है इस तरीके की, मेरे पास एक वुडन शेल्फ थी जो कि मैं बहुत पहले यूज़ करती थी आउटडोर एरिया में, और ये एक्चुअली वाइट थी लेकिन इसको मैंने दो तीन साल पहले पेंट किया था। अब ये बहुत ख़राब हो गई क्योंकि घर में हुआ था वाइट वॉश का काम, उसके पेंट के छींटे पड़ने की वजह से इसका कलर निकल गया। तो मैंने सोचा इसको फिर से नया किया जाए। उसके लिए मैंने इसको निकाल करके लेकर के आई और इसको बहुत अच्छे से पहले तो इसकी सारी डस्ट साफ़ की, गीले कपड़े से साफ़ किया और जब ये सूख गया तब मैंने लिया इसके लिए पेंट। यहाँ पर मैं वाइट कलर के वॉल पेंट का यूज़ कर रही हूँ और वॉल पेंट को यूज़ करते समय इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसमें पानी ना मिलाएं तो आपका जो पेंट रहेगा वो अच्छा रहेगा। एक ले रही हूँ इस तरीके का ब्रश दो लिए हैं मैंने स्पॉन्ज ब्रश और इसके अलावा हमें चाहिए स्ट्रेनर। स्ट्रेनर ले सकते हैं या फिर अगर आपके पास स्ट्रेनर अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह पर फैब्रिक्रिल के कलर भी ले सकते हैं। ये थोड़ी सी ड्रॉप्स ही पेंट के अंदर डालते हैं और मिक्स करेंगे तो फिर ये आप अपना मनचाहा कलर पा सकते हैं। तो मैंने क्या किया, इसमें कुछ ड्रॉप डाली डार्क ब्लू कलर की और उसको मिक्स किया अच्छे से, लगभग पाँच मिनट तक हम मिक्स करेंगे तो इस तरीके का कलर आ जाएगा। अब एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आपको ज़्यादा डार्क चाहिए तो और ज़्यादा कलर मिला सकते हैं, लाइट चाहिए तो कम मिला सकते हैं। तो मैं इसके ऊपर मैंने पेंट करने से पहले थोड़ा सा स्क्रबिंग की थी, जो सैंड पेपर आता है उसकी हेल्प से मैंने थोड़ा सा स्क्रब कर दिया था, इसको स्क्रैच कर दिया था, जिसकी वजह से इसके ऊपर की जो चिकनी वाली परत होती है ना वो निकल जाती है, तो हमारा पेंट टिक जाता है और ये ख़राब नहीं होता, बहुत जल्दी निकलता नहीं है। तो कभी भी वुडन सरफेस को आप पेंट कर रहे हैं तो ये सैंडिंग का काम जो होता है वो ज़रूर कर लें। ऐसा करने से आपका पेंट काफ़ी अच्छा रहेगा, लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। तो मैं पहला कोट तो इस तरीके से ब्रश की हेल्प से ही कर दिया है, लेकिन ये अनइवन लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम अभी करेंगे दो कोट और और दो कोट जो करेंगे वो हम स्पॉन्ज की हेल्प से करेंगे टैप टैप करते हुए। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन एक कोट जब पूरा अच्छे से सूख जाए तभी हमें दूसरा कोट करना है। तो दोनों कोट करने के बाद में रेडी हो गई मेरी ये शेल्फ भी। अब दिखाती हूँ मैं इसको करूँगी कहाँ पर डेकोरेट।
मेरी बहुत ही खूबसूरत सी शेल्फ बन करके तैयार हो गई है। वैसे तो मैंने इसको आउटडोर एरिया के लिए बनाया है, लेकिन कौन कहता है कि आउटडोर वाली शेल्फ को हम इंडोर नहीं लगा सकते। इसको किचन के काउंटर टॉप पर मैंने लगाया है और मेरे काउंटर टॉप का लुक ही चेंज हो गया। इसको एज अ डेकोर पीस तो लगा ही सकते हैं। इसमें हम अपने डेली यूज की काफी सारी चीजें लगा करके एक तो ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, दूसरे उन चीजों को कम स्पेस में, ये वाली शेल्फ जो है ना काफी कम स्पेस में आ रही है, तो इसकी वजह से इसमें मैंने बड़े-बड़े आइटम रखे हैं, थोड़े छोटे-छोटे जैसे मसाला डब्बा होता है या और छोटे-छोटे डेकोर आइटम अगर रखेंगे या जरूरत की डब्बे रखेंगे छोटे-छोटे से, तो इसमें काफी सारे आ जाएंगे। थोड़ा सा स्टाइलिश तरीका है, आपको कैसा लगा बताइएगा। सो, दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था। अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then be happy, be active. अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.